प्यारे विद्यार्थियो यूट्यूब चैनल लर्नर्स भोहते 10 प्लस वन बायलोजी दियां ऑनलाइन क्लासे स्विच तौड़ा सब्दा एक वार फिर स्वागत है वेटा असी यूनिट वन कर रहे हैं जिस दिविच चैप्टर वन दे अंडर अल्रड़ी असी तिन लेक्चर वेटा इस चैनल दे अपलोड कीते हैं तुसी सब ने ओहो लेक्चर सुने हैं अज उसे लेक्चर दी सीक्वेंस देविच फोर्थ लेक्चर जिस देविच वेटा सी बाइनोमिय नॉमनक्लेचर साइन्टिफिक नॉमनक्लेचर किस तरह करीद है उदे की की रूल्स हैगे ने उनन पढ़न जा रही है हुन तक वेटा असी बाइयो डेवर्स्टी वारे पढ़े है कि की की जैविग पे पहनता है बाइयो डेवर्स्टी वारे पढ़न तो बाद देविच असी बढ़ा है जुरूरत महसूस कीती कि साड़े कुले नंबर आफ आर्गानिजम्स बहुत जादा ने इनने जादा आर्गानिजम्स नू कले कले नू समझना पढ़ना उदे बरी जानकरी लिखना बहुत जादा मुश्कल है इस करके असी अपने कामनों सौखा करन दे लई आर्गानिजम्स नों अलगलग केटेगरीज दे विच बंडे है अलगलग गृपां दे विच बंडे है जड़े विटासी आर्गानिजम्स दे गृप बनाये है उन्हा दी क्लासिफिकेशन कीती है उस दा criteria जो असी लेआ है that is similarity and dissimilarities के उनना दे जडे characters ने उन इको ये गुणा वाले जडे organisms ने similar characters वाले organisms नो एक group दे विच रखे है ते dissimilar characters वाले organisms नो अलगलग groups से विच रखता सो बिलकोल simple तरीके ना जे में ऐसी classification कारते हैं उस तरीके ना classification कीती है classification तो बाच केड़े केड़े kingdom साथे को ये बनके आये उननों सी coming chapter दे विच पढ़ा गी बट साड़ा जो ए चेप्टर है ongoing chapter है एस दे विच असी हुन systematics वारे पढ़ रही है कि systematics की है ते एस दे विच विच विटा जड़ी है कि ये taxonomy है classification है nomenclature है एस दा जो सब तो पहला पार्ट सी विटा nomenclature nomenclature वारे इसी पढ़ रहे इसी मैं ता उन्हों हुन तक 10 चुके हैं कि साथे को ये common name होंदे है and scientific names होंदे है then common name से बहुत ज़्यादा advantages है गे ने ते बहुत सरे at the same time disadvantages भी है गे ने common name से की की advantages ने screen दे दिखाई दे रहे यासी पिछले lecture दे विच पढ़ चुके है so तुसी बटा जिन्दे students ने पिछला lecture नहीं सुने है एक को डिस्क्रिप्शन दे विच जाके वो पिछला lecture जो second lecture सी उसनों जुरूर सोनन as well as third lecture हुन बटा आज जासी start करने जा रहे है scientific names scientific names दा topic start करने तो पहला जेड़े students ने हजे तक एस चैनल नो subscribe नहीं किता वो एक को और इस चैनल नो subscribe कर लें ते notifications दे ले बेल आइकन भी on कर लें क्योंके बटा बहुत सरे lectures upload होंदे है जो तो तुसी notifications on कर लोंगे scientific names हां जी बेटा असी गल कर रहे सी nomenclature दी हुन तक बेटा सी ये पढ़े है के साथे को ले दो systems है गे ने एक common name है ते दूसरा है वेटा scientific name common names दी गल कर दे हुए असी गल पड़ी है के common names एक particular area दे विच यूज कीते जन दे है एहे वेटा ओस area दे विच ओस region दे विच जित्थों दे हैगे है ओस region दे विच था अपने purpose नों बहुत ही वदिया तरीक के नल बटा है पूरा कर दे है बट एहे common name साथे ले ओदों useless हो जान दे है जदों आसी इसनों किसे whole community दे विच जाके use करना होंदा है जे मैं तो नों example देके दस्यासी के साथे को ले बटा जो common name गुलाव है गया हो हिंदी दे विच यह बंगला दे विच जाके ते तमिल दे विच जाके इस दा name जड़ा है गया हो अलग हो जान दा है इस करके विटा अज ते time दी साथे जरूरत है गी है के साथे को ले scientific names होन हो scientific names जड़े है गया ने विटा these are provided by these are given by by biologist एस दे लिए बटा असी एक particular system बढ़ाया होया है जो scientific names हा साथे को ले system है गया बटा ओ system असी adopt किता होया उसनों सी binomial nomenclature बोल दे है तो अज दा main साथा topic इस binomial nomenclature बारे पढ़ना ही है बट एस नों पढ़न तो पहला असी एस गाल नों clear कर लिए कि scientific name जड़े हागे है ओ की होंदे है जो ओधे विच केड़े केड़े feature होने चाहिए जो मैं ऐसी कहा है कि biologist में scientific name देना है किस तरीके नल देना है सब तो पहला था बटा that must be acceptable in every part of world हरी के जगा ते acceptable होबे not like common name जगा change होंदे ना रहे change नहीं होना चाहिए then it must be assigned on agreed principles and criteria कुछ भी सोच के असी नॉमनक्लेचर नहीं रख सकते है जे मैं ऐसी silver fish रखता common name ओता एक फिश ही नहीं है बट असी जदो scientific nomenclature करना है ता साथे को एक definite criteria होईगा कुछ principles होनगे ओस बेस्ते ही असी scientific nomenclature कर सकते हैं then जड़े हे और्गनिस्म नेम है गे ने बट आ एक स्पीसिज दे लई अलग लग होनगे ते एक स्पीसिज दे लई एक organism दे लई जड़ा scientific name यूज कर लिया ओ किसे होर organism दे लई यूज नहीं होएगा ता मतलब one and two दोना दे लई same nomenclature नहीं हो सकता ता बटा हुन जो scientific nomenclature दा pattern है binomial nomenclature इस वरे पढ़ दे हैं बटा पहला तो दोसी देखो binomial nomenclature नाम तो ही बड़ा क्लीर हो रहे है binomial by दा मतलब two by means two nomenclature means names so binomial nomenclature means two names so जे किसे दे अपड़ दो नाम रखांगे ता वो binomial nomenclature होगे दो नामा दा की मतलब है जे में अपड़ example लेके गाल कर दे हैं मैं थे गाल कर रहे हैं बटा फाइकस रिलीजियोसा लिखया हुए है ये पिपल है पिपल दा scientific name है याद कर लो पिपल दा scientific name है फाइकस ये दे विच बटा जो पहला नाम है इस दा ए हुन दा है इस दे जीनस दा नेम इस नो सी generic name भी बोल दे है ए हुन दा है इस दी species दा नेम इस नो सी specific name भी बोल दे है जीनस जान स्पीसिज की हुन दी है जैनरिक नेम जान स्पैसिफिक नेम तो की मतलब है इस नो differentiate करन दे ले सब तो पहला थ्टा जा एजरूर आईडिया होना चाहिँ दिया के जीनस की है तिस पीसिज की है चैहिर यजिका इचा하겠습니다 पढ़ांगे बट एक पर थोड़ जा ब्रीफ लेके आसे जरूर गर्ल करांगे के जीनस की हुँन दिया तिस पीसिज की हुँन दिया हाँ जी बटा जीनस थे स्पीसिज नूँ समझन दे लई असी ये एग्जामपल लेने है इस इग्जामपल दे विच बटा देखो तो डेकोड़े तेन फोटोग्राफ्स दिखाए यह हुँए है लाएन है देन बटा अपने को ले ले पड़ है देन टाइगर है कॉमलली इसी सारे आम केदना है के सारा की ये ये शेर है पर असल देविक बटा की है एह सारे लग-लग आरगणिज्म्स हागे है कॉमनली असी ना नो इकोजा आर्गानिजम इस करके ट्रीट कर लेने है क्योंकि ना थे बहुत ज़्यादा क्रेक्टर्स एक दूजे ना रिजेंबल कर दे है सो मेरे कहन दा मतलब कोई एहोजा ग्रुप जी दे विच एहोजे आर्गानिजम्स आ जान देने एहोजे ग्रुप नो असी बोल दे हैं जीनस सो जे मेरे बटा इते है पैंथरा पार्डस पैंथरा लियो एंड पैंथरा टाइग्रिस ए बटा जो पैंथरा पार्डस है गया है एह है लिपड इस दे विच जो पैंथरा है इस दा जैनरिक नेम है पार्डस इस दा स्पेसिक न मेरे कहन दा मतलब इना सारे यां दा इक नाम कॉमन है and that name is generic name so जो generic name है क्योंकि हो एक ग्रुप नू दिता जन्द है इस करके generic name सेम हो सकता है बट जेसी गल करिए बटा specific name दी specific name एक species नू दिता जन्द है कहन दा मतलब एक ही तरह दे organisms नू दिता जन्द है जिमें सारे लिपर्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् वो तो आनू समझ लागया होईगा बिल्कुल उसे द्रीक के नाल बेटा साथ एक होर एक्जाम्पल है इदे विच बेटा Canis familiaris and Canis lupis देखो एक ता बेटा अपने कोड़ी है डॉग ते एक अपने कोड़ी वालफ देखो नू दोने अर्गनिजम देखो इना दे करेक्टर से रेजेंबल करते हैं जे रेजेंबल करते हैं मतलब वो एक ग्रूप देविच हो सागदे ने ता इना दे एक ग्रूप है common ग्रूप जेड़ा है वाटा ओकी हो गया Canis तो इना दे जैनरिक नेम Canis हो गया ते specific नेम दो लग-लग हो गए एक की जड़ा है गया बटा साट एक को ले familiaris हो गया ते एक की हो गया लिवपिस हो गया तो इस तरीक के ना जैनरिक ते specific नेम लग-लग हो सकते है Students जे तो उनू लग रहे है कि यहाँ नाम बहुत आखे ने था तो कबराओं दी गल नहीं है तुसी ए न सोचो ना मोखे है तुसी ए सोचो के तो अड़ा lecture के न में इस class दे विच तुसी ता हजे दूसरे तीसरे lecture ते हो इस करके ए ही नाम ता तो अड़े एमें याद होने जानगे गलना गलना दे विची बिलकुल उसे तरीक के नली फाइकस बेंगलेंसिस एंड फाइकस रिलीजियोसा मैंगो दा है बटा मैंगी फरा इंडिका एस दे विच जो पहला है मैंगी फरा है बटा इस दा जैनरिक नेम है ते इंडिका इस दा स्पेसिफिक नेम है सो इस तरी के नलसी इनना दा बाइनों में नॉमन प्लेचर कर दे हैं नेक्स स्लाइड ते बटा बहुत सरे तोड़े कोड़े नेम देते हुए है जिमे में होने तो अनुके है कैसी याद करने है स्पेसिफिक कोई बहुती ज़्यादा टेंशन देंदी लोडनी है गलना बातां दे बिच याद हो जानके जिमें आज जिक दो कर ले इनना दे बिचो कुछ सड़े हो भी के जिमें डॉक दा सी कैनिस फैमिलेरिस अल्रेडी पढ़ चुके है पी दा पाइजम स्टाइवम है मेंगो दा पढ़ चुके है मेंगी फरा इंडिका है पाइकस बैंगेलेंस जिद एहे बोड़ दा है गया ते पिपंपल दा किये फाइकस रिलीजियो सा होँ तुसी देखो के पिपंपल दे बोड़ एबी ता आपस दे विच जे Mais 6 काफी हत तक रिजेम्भल कर दे है जे एहे आपस दे विच रिजेम्भल कर दे इसे करके तो इना दे जंद्रिक नेम हो गया गर्मिन Chelsea रखें जाने अंडर रखे जानगे इना नोसी बिना किसे रूल सो नहीं रख सादे सो इस करके सब तो पहला है सिस्टम कारलस लीनियस नहीं देता सी आपनी बोक देविच स्पैसिस प्लेंटरम एंड सिस्टम नेचर है उस देविच देता सी बट टाइम टू टाइम ये रूल से रिवाइस किते जन दे है इस आड़े को ले पंज और आर्गनेजेशन है गी आने जिड़ियें इसनों बटा डिसाइड कर दियाने जिमें इंटरनेशनल कोड फार बटैनिकल नॉमन्ध्र प्लांट से नॉमन्ध्र दे ली International Code for Geological Nomenclature, Animals, Nomenclature, International Code for Bacteriological Nomenclature, Bacteria, Nomenclature, International Code of Viral Nomenclature, Virus, Nomenclature, International Code of Nomenclature of Cultivated Plants, जड़े असी प्लांट्स नो अगाउने हैं, फासलाने, जड़े हैं साड़े Cultivated Plants ने उनना दे नomenclature दे लई, सो इस तरी किनाल साइसी एक सिस्टम दे विच बन के इनना दे नomenclature कर दे हैं, सो नेक्स्ट बेटा साड़े को ले हैं, कि जड़े हैं साइन्टिफिक नेम्स है सब तो पहली गल बटा है, जरूरत आन दे विच रखो, कि जो scientific names हैं ने, एहे जनली बटा जड़ी हैं ग्रीक दे विचों जान लेटन दे विचों लाए जन दे हैं, सो एहे scientific names ग्रीक जान लेटन दे विचों ही क्यों लाए जन दे हैं, क्योंकि बटा इहे एहोजी डेड लैंग्वेज़ ने कहना मतलब इना दे विच हून कोई नमे वर्डस नहीं आ रहे है अपनी डिक्शिनरी दे विच नमे वर्डस नहीं आड कर रहे है जाब प्राने जो वर्डस नहीं जो मतलब बंदा सी ओः चेंज नहीं हो रहा so because यह dead languages ने इस करके scientific names जड़े हैगे इने these are drawn from Greek और Latin इनना दे बिचों ही यह बटा यह लए जन्दी है जैसी किसे whole language दे बिचों ले भी लेने है even then बटा इननों सी latinize करना पेंदा है इननों Latin sense दे बिच जिस तरह Latin nomenclature रखे जन्दा है Latin language जिस तरह सानों suggest कर दी है उस accordingly इसी इननों change कर दी है so screen दे उत्ते दित्ते होई है इह rules बट इना rules नों इत्तो पढ़न तो पहला मैं एक example लेके बटा तानों समझाओं दी कोशिश कर दे है कि scientific जो names हैगे ने उदे की की साड़े को ले rules हो सकते है ता rules नों बटा समझाओं दे लई इत्ते एक slide लेन ने ऐसी खाली ते उस्ते उत्ते सारे जड़े है rules ने उनना rules नों से लिखन दी कोशिश कर दे है हाँ जी बटा so सब तो पहली गलता है है कि मैं तो नों अल्रेड़ी दस चुकी है कि एहे दो पार्ट से विच डिवाइड होंदा है सब तो पहला rule कि एसे दो पार्ट होंगे एक जैंद्रेक तेक specific जिमें मैं example ले रहे है मेंगी फरा इंडिका ये ना पुछ्छो की कीद है बड़ा common है होने 10 के ते मैं पहला पार्ट से विच पहला पार्ट जैंद्रेक है ते दूसरा है बटा specific name एक genus दा है दूसरा species दा जदो बटा सी लिखने है सब तो पहला rule है कि जैंद्रेक नेम पहला होंदा है इट इस फॉलड़ बाइ specific name पहला generic name फिर species दा ने दूसरा rule जदा जैंद्रेक नेम लिखना है बटा इस दा जदा पहला अखर है वड़ा लिखी दा है specific name दा पहला अखर छोटा लिखी दा है मतलब कि जे मैं इस नूँ लिख दा के हे मैंगी फरा ते इथे मैं लिख दा इंडिका ता इदे विच मैं species दा पहला अखर वड़ा पाता एक गल्त हो गया इस तरीक के नड़ मैं नहीं सी लिख साधा इत थे में नूँ जड़ा है कि पहला अखर इस दा की पाणा पूगा हो छोटा ही पाणा पूगा इस गल्दा सी ते या रखना है कि जैंदरिक ने इंदा पहला अखर जड़ा हो capital होंदे है ते specific दाइडा है का पहला अखर हो small letter से विछ होंदे है दूसरी गल जदों असी बटा इननों type कर दे है type कर दे time ते बाकी दी टेक्स नालों distinction देन दे लई एह हमेशा italic से विछ लिखे जन दे है ताके इननों बाकी टेक्स नालों से डिफ्रेंशियेट कर सकी तो हुन बाटा कॉस्टिन है राइस होंदे है कि जदों असी इननों type कर रहे है उदों तासी इननों italic से विछ लिखे दांगे differentiation क्रेट कर दांगे ता जदों असी handwritten लिख रहे हैं जब मैं screen ते लिखे आए ऐहो जए case दे विच की करांगे ऐहो जए case दे विच विटासी की कर दे है इस तरह दे case दे विच असी इनननों underline कर दने है तो देट बाकी टेक्स नालों इनना दी distinction create हो सके तो underline कर दे लई विटासी की है underline कर दने अपना सिस्टम है underline करना सिस्टम है ही है कि generic name नों underline करना है ते specific name नों underline करना है जे तो उसी कठ़ाई underline कर दोगे एक गल्त हो जूगा इस तरह के नासी नहीं कर सकते generic name दा जड़ा है गया उसनों अलग तो underline करना है ते specific name नों अलग तो करना है, so ए भी एस दे रूल से विच्छाओं दे, then वेटा next अपने को ले की है, कि ए कोई जुरूरी गाल नहीं है, कि जैंडरिक नेम ते scientific नेम अलग लग होन, ए हो एक को जे भी हो सकते नहीं, जे में मैं एक example लेके चले हैं सी, होने तो नो दसी सी, नाजा, नाजा, कोब्रा दा सीगा वेटा scientific नेम है, एस से विच्छे है जैंडरिक नेम है, specific नेम है, पता के में लगया है गे तो एक को जे ने, जैंडरिक नेम दा अन बड़े, specific नेम दा एन चोट है, सो ए है वेटा कुछ की रूल्स होन देने, जदो सी ieldा धा नॉमन्कलेचर करते हैं, बटा कई वरी की होन दे है ज में genre name है specific name है गई वरी ही है कि एड़ा sub species भी होन दी है ज में अपने को लेज़फे हागे पटा सी गाल करते हैं कि homo sapiens sapiens एदे विच्च homo sata genus है sapiens भी species है एक कवार होर से पिंस रखे दे ने ता हो साड़ी की आजन दी है सब स्पीसीज आजन दी है ता एहे कुछ के बटा रूल्स हैगे ने बाइनॉमिय नॉमनक्लेचर दे इनना रूल्स नो होना सी बटा स्क्रीन दे तो पड़ दे मैं तो ने एक्जामपल लाकर समझाए है सब तो पहला है गया है कि इस आर जनली इन लैटन ते रिटन लिखे के में जन देने इन इन इतलिक से विच वटा है लिखे है जनला है देन वटा अपने कोले फर्स्ट वर्ड जड़ा है गया दाट रिप्रेसंट सा जीनस एंड सेकंड मतलब की की है स्पीसीज दुनों वर्ड बायलोजीकल नेम दे विच जदों हैंड रिटन होन देन दीज आर सेपरेटली अंडरलाइन अलग अंडरलाइन करने है फर्स्ट वर्ड देनोटिंग दाजीनस स्टार्ट विच नहीं लिखिया टाइप डाइस करके नहीं टाइलिक से विच लिखना जुरूरी सीगा जैसे हैंड रिटन है तो यह अलग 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 अंडरलाइन करांगे देन जैनरिक ते कॉमन नेम देट में भी सीम स्टार्ट एंगे यह नाजा नाजा भी एिक्जांपल देती है खोरिला ओरें जीनस तुह विच अनम सारा टैंट अग विचण से नहीं लिखिया इस दिया एक्जम्पल से अडिकल एड़ी है गिया हो और अले टाइम देविच असी और एक्जम्पल देखांगे इस ही कुछ के रूल्स जेड़े रूल्स उनों सी फॉलो कर देए वाइल राइटिंग दा नॉमन्कलेचर वाइल राइटिंग दा सैंटिफिक नेम्स then scientific names जो उसी लिखे एए न दे की की benefits ने ये ज़े बाइलोजीकल नेम्स है कि ने देज इस अर युनिवर्सली acceptable हर एक जगाते acceptable ने language change होंदे नर चेंज नहीं होंदे small and comprehensive अपने इसको meaning भी लाके चल दे है then सानुए तो एभी information मिल जान दी है कि केड़े group नू बलाउं कर दे जमें phicus religiosa, phicus bengalensis दोना दा नाम पढ़न तो बाद सानुए जरूर पता रागए कि एक को जगरुप नू बलाउं कर देने तेना कुछ similarities है गिया ने पैन्थरा लियो, पैन्थरा पाडस, पैन्थरा टाइगरेस इना दे विच similarities है गिया ने सो एदा मतलब एहे relationship नू इंडिकेट कर देने सो जड़े नमे आर्गनिसम से ने उनननों सी easily nomenclature जड़ा है गया बटाओ हो रूस से तहत दे सकते है सो एह है गिने advantages of binomial nomenclature next विटा असी गल कर दे है taxonomy दी मैं तो नू लेक्टिर दे starting दे विच दस है इस तो पहला बाले पाड़ दे विच के taxonomy है as well as systematics है इनना दे विच बहुत सरी है similarities नहीं कई इनना दुझे ने confuse भी कर दे है असी systematics से भी बारे detail दे बिच पढ़े है होँड़ असी taxonomy बारे पढ़ रहे है कि taxonomy की है this is the science of identification classification and nomenclature कोई organism साननों मिले है उन्हों पहला identify करना identify के में करना characters दे बेच दे then similarities and dissimilarities अ principle आके उसनों classify कर देना particular group दे बिच रख देना particular group दे विच प्लेस करन तुबार जो दा नॉमनक्लेचर करना based upon the rules जो साननों जो international code for botanical nomenclature, geological nomenclature उन्हानने देते होए उन्हों rules से ना लें दा नॉमनक्लेचर करना so ए सब पार्ट किड़ा है गा बटा this is the part of taxonomy based upon the special characters all the living organisms can be classified into different taxa अलगला group से विच इन्हों divide कर देने है and this process of classification is called taxonomy ए बटा साननों carlis lenius नहीं mainly classification कीती है that's why carlis lenius is known as father of taxonomy हुन बटा जदों असी इना नू study करना है मैं तो उन्हों दस है कि classify करना है की दे बेशते characters दे बेशते, character किदे लमागे external as well as internal जे मैं comparative morphology ले ली उन्हादे cell structure नू study कर ले आ उन्हादी embryology study कर ले आर्गनिजम्स दी उन्हादा environment दे विच की relationship ecology कर relationship study कर ले आ सो इना relationships नू study करके असी किसे भी आर्गनिजम्स नू identification classification and nomenclature कर दे हैं so these are the principles of taxonomy so ओही बटा सब इते लिख्या हुए है कि मैं पहला morphology study किती जन्दी है फिर उसनों इग्रोपते विच प्लेस कीता जन्द है फिर बटा उसनों इड़ा है कहासी nomenclature कर दे हैं तिन्नों चीज़ें थे explain कीती हैं जने now the difference between taxonomy and systematics taxonomy is related to identification nomenclature classification but systematics is related to description also असी ओस दी complete description भी देनी है के how it is similar are to different from others के में same है के में अलग है गया taxonomical studies जड़िया है गया ने यह mainly classification principles दे उते based हों दिया ने बट जड़ा systematics है क्योंके जसी description देनी है इस करके है mainly होना दे जो unique properties ने जो characteristics है गया ने organisms दे उस दे उपर based हों दिया ने जो बटा है taxonomy नूँ असी detail दे विच और वाली chapter दे विच पढ़ने है तो उस तो पहला तुसी गल समझो के taxonomy दे बेस दे असी किमे बटा organisms दी grouping कर दे है grouping आसी कर दे है जमें असी animals दी गल कर दे है असी बटा सारे जिनने भी animals ने उनना सारे animals नूँ एक kingdom दे विच classify कर लेया उनने एक kingdom च रख लेया ते ओस kingdom दा नाम देता असी animal या उनने animal या kingdom जेड़ा है गया बटा ओस दे विच असी डे related animal classes ने related animal groups ने उनना नोसी अलगलग phylum दे विच रख लेया सो kingdom दे अंदर आगे साथ देख ले फाइलम फाइलम दे अंदर असी बना लेया बटा classes classes दे अंदर बना लेया सी order then family then genus then species इस तरह अंदा सी बटा एक हरार की जड़ी है गी या हो follow कर दे है इस नूँ बटाएड़ा है का detail दे विच आप अगले lecture दे विच लेके जामागे बट क्योंकि आसी टक्सान भी पढ़ रहे हैं इस करके थे दसना बड़ा जुरूरी सी के species बिलकोल सारे आर्गनिसम से एक दूजे तो अलग लग ने एक species दूजी species ना resemble नहीं कर दी बट एक पोज यहां species नूँ एक genus च रख दे हैं ते बहुत सारे genus जड़े common character share कार दे नूँ फैमिली च रख दे हैं देन फैमिली जड़े रेलेटर ने एक दूसरे नूँ एक order च रख दे हैं orders जड़े rated ने नूँ class class नूँ further phylum नूँ further kingdom दे विच इस तरीके ना रख दे हैं दूसी बेटा इनन दिया नामा तो इनना कबर आयो ना कि की लिखता है इनननू अपहुल पढ़ना था हैं महीं है English ने English दे विच ही पढ़ने पर तो नूँ बेटा मैं एक दो लेक्चर दे विचे जदो detail करवाऊंगा ना कल तो नूँ जदो मैं next lecture दे विच पेक्टोरियल दसुँगा कि की species है कि में लग-लग species एक जीनिस चकठिया होगी है कि में जीनिस एक group class दे विच कर दे एक family दे विच जा order चकठे होगे तो तो अब बहुत ही वदिया concept बन जूगा तो बेटा साथा जो कम है कि प्लस वंदो concept बिल्ड अप कर नहीं है हुन तक तो असी बस ए समझो के जिनना करवाता ओ समझ ला गया ना सनू एक अलपता लागी ना कि साथे को ले किस तरीके नल जो systematics हों दे कि यह सी system follow कर दे है क systematics की है, taxonomy की है, सो इतों तक बिटा सी बढ़ लिया, taxonomical categories दा जो lecture है गया बिटा ओ लास्ट लेक्चर है इस चेप्टर दा, ओ साथा next lecture बिटा इस दा होंड वाल है सो अज देली बेटा एन नहीं साड़ा एक topic complete हो गया, जो पिछे सी start गीता सी lecture 3 दे बिच, अज लेक्चर 4 दे बिचा के complete हो गया मैं अमीद कर दे हैं कि तुसी इस lecture नो ते अनल सुनोंगी ते अपने notes बना के screen देते मेरा WhatsApp नमबर देता मेरे जरूर शेर करूंगी ते बद तो बद students वेटा इस चैनल नो सबस्क्राइब करो ते WhatsApp दे थू मेरे न जोड़ो सो देट वेटा जड़ा है गया सी WhatsApp दे उते वी discussion कर सकीए तो अड़े कोई questions नहीं हो ना questions नमा answer दे सका Thank you वेटा, thank you very much